नमस्कार, Jyotish ek divya prakash चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे तुला राशि के बारे में। तुला राशि चर एवं वायु तत्व राशि है। इस राशि वाले जातक बड़े ही संतुलित विचारधाराओं वाले होते हैं। इस राशि के लोग शांतिप्रिय होते हैं, परंतु अनुचित दबाव सहन नहीं कर पाते हैं। परिवार के मान और सम्मान का बहुत अधिक ध्यान रखते हैं। इस राशि के लोग परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं। ऐसे लोग दूसरों को समझने में बड़े ही माहिर होते हैं। दोस्तों, tula rashi wale Jatak बड़ी आशाएं, उम्मीदें रखने के साथ साथ बातूनी भी होते हैं। कल्पना शक्ति इन जातकों में बहुत होती है, परंतु विचारों को वास्तविक रूप देना इनके वश की बात नहीं होती है। इनके जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। तुला राशि के लिए यदि शुभ ग्रह की बात करें तो शुक्र, मंगल, बुध और शनि ग्रह इस राशि वाले के लिए शुभ फल प्रदान करते हैं। अशुभ राशि की बात करें तो सूर्य, चंद्रमा और गुरु इस राशि वाले जातकों के लिए अशुभ फल प्रदान करते हैं। दोस्तों, इस राशि के जातकों के लिए भाग्यशाली अंक एक, दो, चार और सात होते हैं। इसी के साथ यदि भाग्यशाली दिन की बात करें तो इन राशि वालों जातकों के लिए रविवार, सोमवार, शनिवार, मंगलवार और बुधवार बड़ा ही शुभ फल प्रदान करता है। tula rashi वाले जातकों के लिए भाग्यशाली रत्न हीरा और सफ़ेद पुखराज होता है। ऐसे जातक नीलम को भी धारण कर सकते हैं। भाग्यशाली रंग की बात करें तो इस राशि वाले जातक नारंगी, सफ़ेद और लाल रंग बहुत ही सौभाग्यशाली होता है।
इन जातकों को हरा और पीले रंग का त्याग करना चाहिए। दोस्तों, tula rashi wale Jatak को मंगलवार का व्रत करना फायदेमंद साबित होता है। दोस्तों, tula rashi वाले अपनी आजीविका के लिए निम्न कार्य क्षेत्र का चुनाव करते हैं, जैसे वकील, जज, ललित कला, रतन से जुड़ा हुआ कार्य, आभूषण, स्वर्ण, चांदी, पशुपालन, अनाज, फल व सब्जियां तथा सलाहकार के रूप में कार्य करना, बिचौलिए का कार्य करना। ऐसे जातक अध्यापक और न्यायालय से जुड़ के भी कार्य करते हैं। दोस्तों, tula rashi wale Jatak सिनेमा, अभिनेता व निर्देशक का कार्य भी बहुत ही अच्छी तरीके से करते हैं। इन जातकों के द्वारा यातायात, कपड़ा उद्योग, रबड़, प्लास्टिक और चिकित्सक से जुड़ा हुआ भी कार्य करने में सफल रहते हैं। इस राशि वाले लोगों को निम्न प्रकार के रोग होने की संभावनाएं रहती है, जैसे कमर का दर्द, गुर्दा संबंधी परेशानियां, पथरी, चर्म रोग, एक्जिमा, मधुमेह, मूत्रवाहिनी संबंधी परेशानी इन जातकों को होने की संभावनाएं रहती है। इन जातकों में लीडरशिप की क्वालिटी होती है। साथ ही इन जातकों को गुस्सा बहुत अधिक आता है। इनके जिद्दी स्वभाव के कारण इन्हें कई बार परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे जातक परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं। आत्मविश्वास इनका बहुत ही अच्छा होता है। दोस्तों, किसी के नियंत्रण में रहना इन जातकों को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। जीवन में उतार चढ़ाव कई बार आते हैं। एक बार से एक से ज़्यादा काम करने में असफल होते हैं। यह काम तो शुरू बड़े जोश के साथ करते हैं, लेकिन फिर उस काम से दूर भागते हैं, आधे अधूरे में ही उस कार्य को छोड़ देते हैं। ये न्यायप्रिय, कला प्रेमी, निडर तथा मधुरभाषी होते हैं। इस राशि वाले लोग देखने में बड़े ही आकर्षक होते हैं। tula rashi wale Jatak बड़े ही सुलझे स्वभाव के होते हैं तथा यह प्रत्येक निर्णय को बड़े ही सोच समझ कर लेते हैं।
तुला राशि वाले जातक वैभव विलासितापूर्ण जीवन यापन करना बहुत अधिक पसंद करते हैं। यह जातक फैशन से बहुत अत्यधिक प्रभावित होते हैं। इस राशि वाले जातक दूसरों की समस्याओं का समाधान करने में सफल होते हैं, परंतु अपनी समस्याओं का समाधान करने में हमेशा असफल रहते हैं। तुला राशि के लोगों में प्रेम, आनंद और रिश्तों के ग्रह शुक्र का शासन होता है। tula rashi ke Jatak बड़े ही रोमांटिक विचारों के होते हैं। इस राशि वाले जातकों को शांत रहना बहुत अच्छा लगता है, परंतु किसी का अनुचित दबाव यह सहन नहीं कर पाते हैं। ऐसे जातक अपने परिवार के मान सम्मान का बहुत अधिक ध्यान रखते हैं। यह जातक बड़े ही धार्मिक होते हैं और परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं। जीवन में चाहे कितनी भी बड़ी परेशानी आओ तो यह जातक उस परेशानी का हल बड़े ही सोच विचार के करते हैं और उस समस्या से बाहर निकलते हैं। tula rashi wale Jatak दूसरों की भावनाओं को समझने में बड़े ही माहिर होते हैं। दोस्तों, tula rashi के लोग छोटी छोटी बातों पर गुस्सा हो जाते हैं और वह अपने गुस्से को सामने वाले व्यक्ति के आगे जाहिर नहीं कर पाते हैं। उस गुस्से को अपने दिल में ही रखते हैं। इस राशि वाले जातक अपने आप में मस्त रहते हैं। इन्हें खाने पीने का बड़ा ही शौक होता है। सांसारिक सुखों तथा धन एकत्र करने में इनकी बहुत रुचि होती है। ऐसे जातक कला, संगीत, भोग विलास और कार्य व्यवहार में कुशल होते हैं। इस राशि वाले जातक सिद्धांतवादी होते हैं, जो अपने बनाए गए रास्तों पर ही चलकर कार्य का संपादन करके सफल होते हैं। अगली जानकारी के लिए मेरे चैनल Jyotish ek divya prakash को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।